नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का singh mathematics YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो लास्ट क्लास में हमने डाइजेशन को कंप्लीट कर लिया था। डाइजेशन के हमने सारे पार्ट पढ़ लिए थे, बस जो ग्रंथि हैं वो ग्रंथि रह गई थी। तो आज उन ग्रंथियों की चर्चा हम इस लेक्चर में करेंगे, ठीक है। तो जो ग्लैंड हैं उन ग्लैंड में सबसे पहली जो ग्लैंड है उस पर हम बात करेंगे, लीवर, ठीक है। जो लीवर है, इस लीवर को हिंदी में यकृत कहा जाता है, हिंदी में यकृत कहा जाता है। और व्यापम एक नाम को लिख कर देता है जिसका नाम है जिगर। जिसका नाम क्या है? जिगर, जिगर का टुकड़ा कहते हैं ना, ये तू मेरा भाई जिगर का टुकड़ा है। तो ये जो जिगर का टुकड़ा है ना, ये कुछ लोग हृदय को समझ लेते हैं, दिल को, दिल, दिल जिगर नहीं होता, जिगर लीवर होता है। लीवर की लोकेशन क्या है? लीवर की अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये हमारा जो आमाशय होता है, ये, ये, ये आमाशय के ऊपर इस तरीके से, इस तरीके से कवर्ड रहता है, ऐसा दोनों ओर, इसके इस तरफ भी इस तरफ भी, ठीक है। ये दोनों ओर कवर्ड, कवर्ड रहता है। ये लीवर की लोकेशन है। अब लीवर के कुछ बेसिक फैक्ट हैं जो यहाँ लिखे हैं, इन्हीं को हम एलोबरेट करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि लीवर का साइज क्या है, लीवर का साइज क्या होता है, लीवर को हम किस साइज में देख सकते हैं। तो एक्चुअल में देखा जाए तो लीवर जो है ये आपका दो पालियों से मिलकर बना होता है, दो पालियों से मिलकर बना होता है, दो पालियों से मिलकर बना होता है। ये पार्ट है, ये टू पार्ट्स में मिलकर बना होता है, जिसमें आप देख पा रहे हैं left part and right part, जिसमें आप देख पा रहे हैं लेफ्ट पार्ट एवं राइट पार्ट, ठीक है। ये वाला देखो, देखो रीजनिंग जो है ना, रीजनिंग में ये वाला राइट होता है, ये वाला लेफ्ट होता है, लेकिन बायोलॉजी जब आप पढ़ेंगे ना तो बायोलॉजी में चीजें रियल, रियल चीजें हैं, तो इसलिए इस तरीके से ये वाला राइट होगा, ये वाला लेफ्ट होगा, ये लेफ्ट भाग है, ये राइट भाग है, तो दो लोबों से मिलकर बना होता है। पूछेगा कि मानव शरीर में ऐसी कौन सी ग्रंथि है जो दो भागों से मिलकर बनी होती है, दो लोबों से मिलकर बनी होती है, दो लोब से मिलकर बनी होती है, दो पार्ट से मिलकर बनी होती है, दो पालियों से मिलकर बनी होती है। दैट इज कॉल्ड लीवर, जिगर, यकृत, ठीक है। एक और सबसे बड़ा फैक्ट, यह पूरे मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड है, बिग ग्लैंड है। All human body, all glands in a very big gland. सबसे बड़ी ग्रंथि अगर आपसे पूछे मानव शरीर में तो वो सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर ग्रंथि, है ना। Biggest gland of the human body वो कौन सी है? लीवर। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरा एक चीज याद रखिएगा, ये जो ग्रंथि है ये बाह्य स्रावी है। कैसी है भैया? बाह्य स्रावी ग्रंथि है। कभी हम चर्चा करेंगे ग्रंथियों वाले टॉपिक में, पढ़ लेंगे सारी ग्रंथि। तो ये बाह्य स्रावी ग्रंथि का मतलब क्या है?
ये भी हम ग्रंथि वाले सेक्शन में चर्चा करेंगे। बाह्य का मतलब ये समझ लो कि जो एंजाइम को रिलीज करती हैं वो बाह्य स्रावी होती है और जो हार्मोन को रिलीज करती हैं वो अंतःस्रावी होती हैं। तो बाह्य स्रावी में पूछे तब सबसे बड़ी ग्रंथि ये है, लेकिन अंतःस्रावी में पूछे तब सबसे बड़ी ग्रंथि ये नहीं रहेगी, ठीक है, तब ये आंसर बदल जाएगा, याद रखिएगा। बताएंगे ग्रंथि वाले टॉपिक में सब बताएंगे। अगर इसके हम वजन की बात करें तो लगभग डेढ़ किलोग्राम इसका वजन होता है, है ना, डेढ़ से दो किलोग्राम। किसी का लीवर बड़ा हो जाता है, किसी का लीवर इससे छोटा हो जाता है, लेकिन एवरेज इसका डेढ़ किलोग्राम वजन माना जाता है। अगर हम रिकवर की बात करें तो मानव शरीर में सबसे ज़्यादा जो रिकवरी रेट है वो इसी में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा रिकवरी रेट की अगर हम बात करें वो इसी में पाया जाता है। अब आप कहेंगे कैसा रिकवरी रेट? रिकवरी रेट का मतलब है अगर ये नष्ट हो जाए, अगर ये कट जाए, अगर ये टूट फूट हो जाए तो ये जल्दी से अपने आप को रिकवर करता है, और उस रिकवर को कहते हैं हम पुनरुद्भवन। क्या कहते हैं भैया? पुनरुद्भवन क्षमता, regeneration power. Regeneration power, regeneration power सबसे ज्यादा इसमें होती है। रीजनरेशन का मतलब है कोई अंग अगर कट जाए तो दोबारा से वो हो जाए, लेकिन जैसे हमारी उंगली है, उंगली को यहां से काट दिया जाए तो दोबारा पूरी उंगली नहीं बन सकती, उंगली इस ऐसी रहेगी, ऐसी उंगली वैसे ही रहेगी, बस घाव भर जाएगा लेकिन उंगली दोबारा नहीं बनेगी। इसका मतलब रीजनरेशन नहीं होता। बात समझ में आई? छिपकली की पूंछ कट जाती है, रीजनरेट हो जाती है, ठीक है। प्लेनेरिया में सबसे ज्यादा रीजनरेशन की क्षमता होती है। प्लेनेरिया हो गया आपका, है ना, आपका हाइड्रा हो गया, प्लेनेरिया, हाइड्रा, इनमें सबसे ज्यादा रीजनरेशन की क्षमता होती है। वैसे ही मानव शरीर में सबसे ज्यादा रीजनरेशन की क्षमता लीवर में होती है। अगर मेम्ब्रेन की बात करें, पेरिटोनियम, अगर मेम्ब्रेन की बात करें तो इसकी जो झिल्ली है वो पेरिटोनियम कहलाती है। पेरिटोनियम, आप कहेंगे सर क्या? तो ये जो दिख रहा है ना, ये बाहर की जो झिल्ली है जो इसको इस तरीके से कवर की है पूरा, ये पूरा ऊपर से उस तरफ से, तो इस झिल्ली को क्या कहते हैं? पेरिटोनियम, पेरिटोनियम झिल्ली या पेरिटोनियम मेम्ब्रेन के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे कभी पूछे कि लीवर में कौन-कौन सी सेल होती हैं, लीवर की सेल का नाम बताइए, तो सबसे पहले आप बताना कि लीवर की जो सेल हैं वो हेपेटिक सेल कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? हेपेटिक सेल कहलाती हैं। लीवर की जो है हेपेटिक सेल पूछे, पूछे जाएगा कि हेपेटिक सेल रीजन कहाँ पाया जाता है? क्वेश्चन ये आता है कि हेपेटिक सेल रीजन कहाँ पाया जाता है, तो आप बताएंगे हेपेटिक सेल रीजन जो है वो लीवर में पाया जाता है। अब आप कहेंगे सर मतलब क्या है? मतलब ये है कि जैसे मानव का शरीर अंगों से मिलकर बना है, अंग है इसमें बहुत सारे, तो वैसे ये जो स-, ये जो लीवर है, ये पूरा लीवर, ये पूरा हेपेटिक रीजन कहलाता है, पूरा, ये पूरा हेपेटिक रीजन है, इसलिए इस, इसमें हेपेटिक सेल पाई जाती हैं। लेकिन कभी-कभी आपको ये ऑप्शन में नहीं मिलेगा, कभी-कभी आपसे वो धोखा कर देगा, ये ऑप्शन में नहीं देगा। तब आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि जब हेपेटिक ऑप्शन में ना रहे तब आपको लगाना है कुफर कोशिकाएं। ठीक है, लीवर में कौन सी कोशिकाएं पाई जाती हैं भैया? कुफर कोशिकाएं पाई जाती हैं। ठीक है, कौन सी कोशिकाएं? कुफर कोशिकाएं या हेपेटिक सेल पाई जाती हैं, दो में से कोई ऑप्शन, एक ऑप्शन में रहेगा। और अगर ये भी ना रहे तो कनेक्टिव टिश्यू, क्या रहता है भैया? कनेक्टिव टिश्यू रहता है जिससे ये निर्मित रहती हैं। अगला हम बात करें साइकिल, इसमें एक चक्र चलता है, इसमें एक चक्र चलता है जिस चक्र का नाम है, जिस चक्र का क्या नाम भैया? ऑर्निथीन, ऑर्निथीन, ऑर्जिनिन, ऑर्जिनिन ऑर्निथीन साइकिल, ये चक्र होता है भैया। ये क्या करता है? ये क्या करता है? ये यूरिया बनाता है। ये क्या बनाता है? यूरिया, N H two C O N H two, ये जो फॉर्मूला लिखा है ये फॉर्मूला यूरिया का फॉर्मूला है। ठीक है, यूरिया, यूरिया एक बहुत हानिकारक पदार्थ है जो आपके द्वारा खाना खाया जाता है, उस खाने खा, खाना में यूरिया के कुछ सब्सटेंस मौजूद रहते हैं, जिन सब्सटेंसों को लीवर निकाल लेता है, निकाल लेता है और निकाल को फेंक देता है बाहर। बाहर फेंक नहीं पाता, इसलिए हमारे अंदर लगा है किडनी। क्या लगा भैया? किडनी। तो किडनी जो है वो शरीर से बाहर निकाल देता है। किडनी वाले टॉपिक में पूरा पढ़ाएंगे। देखो समझो, समझो, जो किडनी है वो इस बने हुए यूरिया को बाहर निकालती है। इस बने हुए यूरिया को बाहर निकालने का काम कौन करती है? किडनी करती है। फिल्टर अल्टर करने का काम करती है। बताएंगे फिल्ट्रेशन क्या है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन क्या है। लेकिन यूरिया को बाहर निकालने का काम किडनी करती है, लेकिन यूरिया को बनाता कौन है? तो आंसर रहेगा लीवर। तो आंसर भैया क्या रहेगा? तो आंसर रहेगा लीवर। लीवर में कौन बनाता है? ऑर्निथीन ऑर्निजिन साइकिल। एक चक्र चलता है, एक चक्र चलता है जो पदार्थों को बार-बार ब्रेक करता है और ब्रेक करने के बाद अमोनिया और अमोनिया से फाइनली यूरिया बन जाता है। और इस चक्र का नाम है ऑर्निथीन ऑर्निजिन साइकिल। कभी एक नाम दे देगा ऑर्निथीन, कभी एक नाम दे देगा आर्जिनिन, कभी दोनों दे देगा, घबराना नहीं है। बस ये याद रखना है कि ये चक्र कहाँ चलता है? लीवर में। क्यों चलता है? यूरिया के लिए। बात खत्म। अगर आप पूछें कि लीवर किस चीज का फॉर्मेशन करता है, लीवर देखा जाए तो किस चीज का फॉर्मेशन करता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसमें दो, अब लिख करके लिख लो, फॉर्मेशन, फॉर्मेशन एंड संग्रहण।
संग्रहक। कुछ पदार्थों को ये एकत्रित करके भी रखता है, कुछ पदार्थों को एकत्रित करके भी रखता है, संग्रह कलेक्ट करके भी रखता है। सबसे पहला हेपेरिन बनाता है। सबसे पहले, सबसे पहले मतलब, मतलब लिख लो, हेपेरिन बनाता है। हेपेरिन पदार्थ क्या है, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था। हेपेरिन जो है ये बन गया और बनने के बाद इसको ब्लड में डाल देते हैं, ब्लड में मिला देते हैं। क्यों मिला देते हैं? ताकि हमारे शरीर के अंदर जो ब्लड बह, बह रहा है वो अंदर जमे ना, अंदर ना जमे, अंदर, बाहर तो जमना ही चाहिए, बाहर नहीं जमेगा तो आपको क्या हो जाएगा, हीमोफीलिया हो जाएगा। लेकिन अंदर जमना, अंदर ना जमना आवश्यक है। तो अंदर पानी रहता है, जमता नहीं है, उसका मुख्य कारण है हेपेरिन। हेपेरिन कौन बनाता है? लीवर। बात खत्म। लोहा, विटामिन, सॉरी विटामिन ए हो गया, कॉपर हो गया, विटामिन ए हो गया, कॉपर हो गया, कॉपर मतलब तांबा, आयरन हो गया, आयरन मतलब लोहा। इन सभी चीज को क्या करता है, कलेक्ट करके रखता है। थ्रोम्बिन, मिटा दूं यहां, कुछ पदार्थ है यहां, प्रोटीन है कुछ, थ्रोम्बिन को बनाता है, प्रोथ्रोम्बिन को बनाता है, फाइब्रिन को बनाता है, फाइब्रिनोजन को बनाता है, ठीक है। थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्रिन, फाइब्रिनोजन, इस तरीके के कुछ प्रोटीन होते हैं जो प्रोटीन ब्लड में प्लेटलेट्स और प्लाज्मा के साथ विलीन रहते हैं। उनको बनाने का काम कौन करता है? उनको बनाने का काम करता है आपका हेपेरिन, ठीक है। यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है। एक चीज और है, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल लेता है और यहां पर इकट्ठा रख लेता है, ठीक है। पूछेगा कि ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कौन रखता है, तो लीवर। लीवर के पास ग्लूकोज कैसा रखा रहता है? ग्लाइकोजन के रूप में। बात यहां तक समझ में आई। इसके साथ साथ जो आपका ब्लड का एक पार्ट है, वैसे तो ब्लड बड़े होकर आपका बोन मैरो में बनने लगता है, लेकिन जब आप छोटे रहते हैं तो ब्लड का कुछ भाग जैसे डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लाज्मा हो गया, प्लाज्मा के बाद प्लेटलेट्स का ये वाले भाग हो गए, तो कुछ कुछ भाग लीवर भी बनाने में सहायक होता है, नहीं तो बेसिकली बोन मैरो अस्थि मज्जा बनाता है, ठीक है। विटामिन ए हो गया, आयरन हो गया, कॉपर हो गया। विटामिन डी भी कभी कभी आता है। विटामिन डी है, इसको स्टोरेज करता है, बनाता नहीं है, बनाता नहीं, स्टोरेज करके रख लेता है। और विटामिन डी को हार्मोन की संज्ञा दी गई है, ये हम कभी उसमें पढ़ लेंगे, ठीक है। आगे आ जाते हैं, आगे आ जाते हैं। देखो लीवर को जनरली लोग क्या है एक साथ पढ़ लेते हैं, लीवर को जनरली लोग एक साथ पढ़ लेते हैं, लेकिन हम यहाँ टू टाइप में पढ़ेंगे। पहला टाइप रहेगा लीवर का स्ट्रक्चर, पहला पार्ट, पहला टाइप रहेगा कि लीवर खुद क्या है, और दूसरा रहेगा कि उससे निकलता क्या है। निकलने वाली चीज को हम यहाँ डिटेल से अध्ययन करेंगे। ये केवल और केवल लीवर की बात थी, केवल और केवल लीवर की बात थी। हाँ, एक चीज और, एक चीज और, हेपेटिक सेल हो गया। हेपेटिक के बाद मैंने एक सेल और बताई थी, कुफर सेल। कुफर सेल के साथ एक सेल और रहती है फैगोसाइट। फैगोसाइट जो सेल हैं वो भी इसमें रहती हैं, जो कि भक्षक कोशिकाएं होती हैं। किसी भी खराबी को नष्ट करने के लिए, कोई जीवाणु है, वायरस है, उसको नष्ट करने के लिए फैगोसाइट सेल भी रहती हैं। इतना लीवर में ये सफिशियंट है। इसके बाद हम बात करें कि लीवर से निकलता क्या है, तो बाइल जूस निकलता है। लीवर से क्या निकलता है भैया? लीवर से निकलता है बाइल जूस। बाइल जूस को हिंदी में क्या कहते हैं? पित्तरस। क्या कहते हैं भैया? पित्तरस। पित्तरस लीवर से निकलता है, ये बात सभी जानते हैं। अगर आपसे पूछे कि जो पित्त रस है ये बनाता कौन है, तब आपको लगाना है लीवर। अगर आपसे पूछे ये पित्तरस इकट्ठा कहां रहता है, इकट्ठा कहां रहता है, तब आप लगाएंगे पित्ताशय। पित्ताशय को इंग्लिश में क्या कहते हैं भैया? Gall bladder. और अगर आपसे पूछे निकालता कौन है, तो भैया यही निकालेगा ना, जिसके पास है वही निकालेगा, जिसके पास ही नहीं है वो निकालेगा कहां से। तो इसका जो ओरिजिन है, ओरिजिन टू टाइप से है। अगर आपसे बनाना पूछे तो लीवर से बनता है, लीवर बना के दे देता है किसको? गॉल ब्लैडर को। तो गॉल ब्लैडर जो है वो इसको इकट्ठा रख लेता है और गॉल ब्लैडर इकट्ठा रखने के बाद इसको निकाल देता है, है ना। तो गॉल ब्लैडर जो है वो क्या करता है? स्टोरेज करता है। ये क्वेश्चन बारीक क्वेश्चन बन सकता है। स्टोरेज का काम गॉल ब्लैडर का है और ओरिजिन का काम किसका है? लीवर का है। किसका? बाइल जूस। हिंदी में क्या कहते हैं? पित्तरस। याद रखना, पित्तरस और पित्ताशय दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। पित्तरस और पित्ताशय, पित्तरस और पित्ताशय। पित्ताशय एक अंग है, पित्तरस एक उसका निकलने वाला जूस है, बाइल जूस है, ठीक है। तो क्लियर। पीएच मान की अगर हम बात करें तो जो बाइल जूस है इसका पीएच मान सबसे पहले तो क्षारीय होता है। क्षारीय होगा तो सीधी सी बात है सात तो रहेगा नहीं, सात से ज्यादा, सात प्लस से आठ के आसपास रहता है, है ना। लेकिन जनरली साढ़े सात लोग मानते हैं। और इसमें आपसे बस पूछेगा कि नेचर कैसा होता है, इसका बेसिक नेचर होता है, क्षारीय नेचर होता है।
कैसा होता है भैया? क्षारीय नेचर होता है। 7.5 से 8 तक पहुंच जाता है, 8 के आगे भी पहुंच सकता है। डिपेंड करता है कि आपने खाना कैसा खाया है, जैसा खाना खाया है वैसा ये अपने आप के व्यवहार को बनाता है, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल जो है, कोलेस्ट्रॉल जो है उस कोलेस्ट्रॉल से वसा सा निकालने का काम होता है, वो यहाँ ये काम करता है। अच्छा, ये जो पित्तरस है, इस पित्तरस में दो चीजें और होती हैं, दो पिगमेंट होते हैं। पिगमेंट मतलब वर्णक, आईएमपी करके लिख लेना। एक का नाम होता है बिलरुबिन, एक वर्णक है बिलरुबिन, और एक वर्णक का नाम है बिलवर्डिन। ये आपको कोई नहीं पढ़ाएगा भैया, मैं बता रहा हूं, ये आपको कोई नहीं पढ़ा पाएगा। बहुत अच्छे से पढ़ो, केयरफुली, शांति से। एक पिगमेंट आपका है बिलरुबिन और एक है बिलवर्डिन। ये दो चीजें एक निश्चित रेशियो में, एक निश्चित रेशियो में इस पित्तरस में होती हैं, ठीक है, इस पित्तरस में होती हैं। अब इनका काम क्या है वो मैं बताता हूं। पहले एक चीज और लिखो यहां पर, जो पित्तरस है ये पर डे साठ एम एल निकलता है, साठ M L per day, साठ एम एल पर डे निकलता है। और इस साठ एम एल में क्या क्या रहता है? सब कुछ रहता है, जिसमें पानी भी रहता है, कुछ एलिमेंट भी रहते हैं, कुछ तत्व भी रहते हैं, और मुख्यतः बिलरुबिन होता है और बिलवर्डीन होता है। अब आप कहें गुरुजी इनका काम क्या है, इनका काम क्या है? तो जो भैया बिलरुबिन है ये होता है आपका हरा, जो बिलरुबिन है ये होता है आपका पीला, और जो बिलवर्डिन है ये होता है आपका हरा, ठीक है। ये दो चीजें बस याद रखो, जो बिलरुबिन है वो होता है पीला और जो बिलवर्डीन है वो होता है आपका हरा, ठीक है। जो बिलरुबिन है वो पीला वर्णक है, पीला पिगमेंट है, और जो बिलवर्डीन है ये हरा पिगमेंट है। जब बिलवर्डीन ज्यादा निकलने लगता है तो जनरली ज्यादा कुछ होता नहीं, उल्टी मुल्टी होने लगती है, खट्टी डकार आने लगती है, डाइजेशन गड़बड़ हो जाता है, फिर ईनो वीनो खा लेते हैं आप और काम शुरू सिर्फ छह सेकंड में, ठीक है, तो वो सही हो जाता है। कभी कभी किसी को उल्टी हुई हो तो हरे हरे पित्त गिरते हैं, आप डॉक्टर से कहते हैं सर पित्त गिर रहे हैं, तो पित्त यही है कि कभी कभी बिलवर्डीन की मात्रा बढ़ जाती है, उल्टी, दस्त, बुखार, पायरिया, पायरिया नहीं, अतिसार, डायरिया, ये सब हो जाता है। लेकिन जब बिलरुबिन अधिक निकलने लगता है तो पीला रंग ज्यादा निकलने लगता है, और इस पीला से हो जाता है पीलिया रोग।
पीलिया रोग, क्लियर है। इसी को इंग्लिश में भी क्या कहते हैं? जॉन्डिस कहते हैं। इंग्लिश में इसको जॉन्डिस कहते हैं। तो पीलिया हो जाता है भैया आपको। अब कुछ इसमें कारक भी हैं, जैसे मान लो कभी-कभी लीवर पर कोई बैक्टीरिया अटैक कर दिया, कोई वायरस ने अटैक कर दिया, तब ये डिस्टर्ब हो जाता है। कोई खाना वाना ऐसा खा लिया तो ये डिस्टर्ब हो जाता है। कई जगह का पानी आपने ऊट पटांग पी लिया तब ये लीवर डिस्टर्ब हो जाता है। और ये बिलरुबिन अगर किसी का कमजोर निकलने वाला भाग है तो ये ज़्यादा निकलने लगता है और पीलिया हो जाता है। किसी किसी को आजीवन पीलिया नहीं होता, किसी किसी को पीलिया बार बार होता रहता है, मतलब आपके लीवर में कहीं ना कहीं खराबी है। तो लीवर में बिलरुबिन ज़्यादा निकलने लगता है तो ये बिलरुबिन पूरी बॉडी में फैल जाता है। जब ज़्यादा निकलेगा तो पूरी बॉडी में फैलेगा, और पूरी बॉडी में फैलेगा तो मतलब सारे रंग पीले पीले, सारे अंग पीले पीले दिखने लगेंगे और आपको पीलिया हुआ हुआ घोषित कर दिया जाएगा। क्लियर। अगला एंजाइम, कोई भी एंजाइम नहीं निकलता बाइल जूस में, सॉरी बाइल जूस में कोई भी एंजाइम नहीं होता। ये क्वेश्चन बनने लायक है। आजकल स्ट्रेंथ क्या है? आजकल स्ट्रेंथ है कि ना होना, ना निकलना, ना होना, इनमें से कौन सा नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं था, ये कमांड ज्यादा आ रही है, क्योंकि इसमें क्या है, चारों पता होना जरूरी होते हैं। ये आम लोग नहीं कर पाते। जब नहीं आ जाता है ना कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो चारों पता होना जरूरी है। ठीक है, तो एंजाइम इसमें एब्सेंट होता है हर एक प्रकार से, कोई सा भी ऐसा एंजाइम नहीं है जो इसमें हो, बस जूस है जिसमें ए है और ये है, बात खत्म हो जाती है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। एक्टिवेशन, ये खाने का एक्टिवेशन कर देता है। जो आपने खाना खाया है वो खाना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वैसा सड़ने लायक हो जाता है या स्लो हो जाता है या आगे नहीं बढ़ रहा है या आपके पेट में फंस गया है, पेट में फंस गया है तो उस खाने को क्या कर देता है भैया? एक्टिवेट कर देता है। खाने को क्या कर देता है भैया? एक्टिवेट कर देता है। खाने को क्या कर देता है भैया? एक्टिवेट कर देता है। तो एक्टिवेशन का काम ये करता है, है ना। आगे अगला पॉइंट है फूड नेचर। कई बार पूछा जाएगा कि जब, कई बार पूछा जाएगा कि जब आपने खाना खाया और खाना में जब बायल जूस या पित्तरस मिलाया जाता है तब खाने की प्रकृति निम्न में से कैसी हो जाती है, फूड नेचर कैसा हो जाता है। तो फूड नेचर कैसा हो जाता है भैया? बेसिक। बेसिक बोले तो क्षारीय खाना हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसका जो पीएच है वो सात से तो अधिक होगा ही, आठ तक भी पहुंच जाएगा, साढ़े सात एवरेज रहता है और आठ पॉइंट फाइव तक भी पहुंच जाता है क्योंकि क्षारीय होगा। ठीक है, तो सिक्स सेवन पॉइंट वन से तो ऊपर ही रहेगा। तो एक ऑप्शन आपको सेवन पॉइंट वन प्लस से एट पॉइंट फाइव के बीच में मिलेगा, एक ऑप्शन, एक ऑप्शन की बात कर रहा हूं मैं।
बाकी के जो तीन ऑप्शन हैं वो सात से कम रहेंगे या साढ़े आठ से ज़्यादा रहेंगे, है ना। तो इतना तो आप समझदार मेरे ख्याल से हैं, ठीक है। तो आई होप यहाँ बाइल जूस एक अच्छे लेवल से कंप्लीट हो गया है। यहाँ तक आप लिख लें जल्दी से, मैं हट जाता हूँ, मैं यहाँ पर हट जाता हूँ, देख लें जल्दी से, कोई समस्या तो नहीं है। मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, मेरे ख्याल से कोई भी समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। चलिए तो जल्दी से बता दीजिए कि सेशन कैसा लगा। सेशन अच्छा लगा, देखो सेशन पर आपको प्रतिक्रिया देना अनिवार्य है। अगर आप सेशन पर प्रतिक्रिया नहीं दे रहे हैं ना, तो कहीं ना कहीं आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। क्यों मार रहे हैं? क्योंकि ये मैं मेरे लिए तो कर नहीं रहा, ये तो आपके लिए है, क्योंकि ये सब यूट्यूब पर डाले रहे हैं तो हम सारा आपके लिए फ्री सेवा है। तो कम से कम आप लाइक शेयर भी कर दें, अगर ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा, ज़्यादा लोग देखेंगे, हमें रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा, तो हम आपके लिए वो भी कर जाएंगे जो आपके अपने नहीं करते। अब आप समझ गए होंगे, हम बहुत कुछ कर सकते हैं आपके लिए, लेकिन आपको भी थोड़ा कहते हैं ना, जैसा बीज बोओगे वैसा बीज पाओगे। न्यूटन चाचा कहते हैं कि जितनी स्पीड से बॉल फेंकोगे उतनी स्पीड से बॉल वापस आएगी। जैसी आप इस वीडियो पर प्रतिक्रिया देंगे वैसा ही कल को अगला वीडियो आपकी प्रतिक्रिया देगा, ठीक है। तो समझिएगा इस बात को, बात हल्की है लेकिन बात बहुत गहरी है। तो इसी के साथ विदा लेते हैं, अगले एपिसोड में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।